चलिए जानते हैं आज देश और दुनिया की सिलेक्टेड काम की और महत्वपूर्ण 25 बड़ी खबरों को सिर्फ 10 मिनट में। पर अभी तक आपने इस वीडियो को लाइक नहीं किया है तो लाइक कर दें और इस चैनल को सब्सक्राइब भी कर लीजिए। बंगाल कांग्रेस में बगावत, महासचिव बिनाय तमांग छह साल के लिए सस्पेंड, बीजेपी उम्मीदवार के लिए वोट मांगे थे। जी हां दोस्तों, लोकसभा चुनाव के बीच पश्चिम बंगाल कांग्रेस में बड़ा सियासी घटनाक्रम देखने को मिला है। कारण है पार्टी ने पश्चिम बंगाल में राज्य यूनिट के महासचिव बिनाय तमांग को छह साल के लिए सस्पेंड कर दिया है। पार्टी ने यह कार्रवाई इसलिए की है क्योंकि तमांग ने दार्जिलिंग लोकसभा सीट पर कांग्रेस के उम्मीदवार के बजाय बीजेपी प्रत्याशी राजू बिस्ता के लिए वोटिंग की अपील कर डाली थी। बिनाय तमांग ने कहा था कि वह लोकसभा चुनाव में दार्जिलिंग से बीजेपी उम्मीदवार राजू पिस्ता को समर्थन देंगे। प्रमुख गोरखा नेता बिनाय तमांग कुछ महीने पहले ही कांग्रेस में शामिल हुए थे। चलिए दोस्तों, जान लेते हैं इसके बाद अगली बड़ी खबर। राजस्थान में दो दिन के दौरे पर कंगना रानावत तीन लोकसभा सीटों पर करेगी चार रोड शो। हिमाचल की मंडी सीट से लड़ रही है चुनाव। जी हां दोस्तों, राजस्थान में दूसरे चरण के मतदान को लेकर बुधवार शाम छह बजे चुनाव प्रचार थम जाएगा। इससे पहले बीजेपी ने चुनाव प्रचार में पूरी ताकत झोंक रखी है। आज प्रधानमंत्री modi की टोंक में उनियारा में चुनावी सभा भी हुई। वहीं कोटा और चित्तौड़गढ़ में मध्य प्रदेश के पूर्व मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान ने प्रचार किया। इसी तरह से आज शाम फिल्म अभिनेत्री और हिमाचल प्रदेश की मंडी से बीजेपी प्रत्याशी कंगना रानावत प्रचार के लिए राजस्थान आई हैं। वे प्रदेश में दो दिन चुनाव प्रचार करेंगी। दो दिनों में कंगना राजस्थान की तीन लोकसभा सीटों पर बीजेपी प्रत्याशी के समर्थन में चार रोड शो करेंगी। चलिए दोस्तों, जान लेते हैं इसके बाद अगली बड़ी खबर। पतंजलि ने कहा, सड़सठ अखबारों में माफीनामा छपवाया। कोर्ट ने पूछा, साइज विज्ञापन जैसा है क्या? कटिंग भेजिए, माइक्रोस्कोप से तो नहीं ढूंढना पड़ेगा। दरअसल दोस्तों, बाबा रामदेव की पतंजलि कंपनी के विज्ञापन केस में कल सुप्रीम कोर्ट में सुनवाई हुई। जस्टिस हिमा कोहली और जस्टिस अमानतुल्लाह की बेंच में पतंजलि की ओर से एडवोकेट मुकुल रोहतगी ने कहा कि हमने माफीनामा फाइल कर दिया है, इसे सड़सठ अखबारों में पब्लिश किया गया। इस पर जस्टिस हिमा कोहली ने कहा कि आपके विज्ञापन जैसे रहते थे, इस एड का साइज भी उतना ही था या नहीं, कृपया इन विज्ञापनों की कटिंग ले लें और हमें भेज दें, इन्हें बड़ा करने की जरूरत नहीं है, हम इसका वास्तविक साइज देखना चाहते हैं, ये हमारा निर्देश है। जस्टिस कोहली ने कहा कि जब आप कोई विज्ञापन प्रकाशित करते हैं तो इसका मतलब यह नहीं है कि हम उसे माइक्रोस्कोप से देखें, सिर्फ पन्ने पर न हो, पढ़ा भी जाना चाहिए। कोर्ट ने रामदेव और बालकृष्ण को निर्देश दिया कि अगले दो दिन में वे ऑन रिकॉर्ड माफीनामा जारी करें जिसमें लिखा हो कि उन्होंने गलती की है। मामले की अगली सुनवाई अब तीस अप्रैल को होगी। चलिए दोस्तों, जान लेते हैं इसके बाद अगली बड़ी खबर। महागठबंधन में बगावत, कांग्रेस नेता ने तेजस्वी यादव पर लगाया टिकट बेचने का आरोप। जी हां दोस्तों, बिहार के वाल्मीकि नगर में महागठबंधन में बगावत के सुर उठने लगे हैं। तेजस्वी यादव पर पूंजीपति को टिकट बेचने का आरोप लगाकर कांग्रेस के पूर्व लोकसभा प्रत्याशी प्रवेश मिश्रा ने पार्टी से बगावत कर चुनाव लड़ने की घोषणा कर दी। प्रवेश मिश्रा ने कहा कि गुदरी के लाल कहे जाने वाले तेजस्वी यादव खुद पूंजीपति के दरवाजे पर पहुंचकर पैसा लेकर टिकट बेच रहे हैं। महागठबंधन लगातार जमीनी कार्यकर्ताओं की अनदेखी कर रहा है। एक साजिश के तहत वाल्मीकि नगर और पूर्णिया की सीटें कांग्रेस से चली गई। ऐसे में आरजेडी ने इस सीट को किसी कार्यकर्ता को नहीं देकर एक पूंजीपति के हाथों बेच दिया है। चलिए दोस्तों, जान लेते हैं इसके बाद अगली बड़ी खबर। केजरीवाल की कस्टडी सात मई तक बढ़ी, जेल में पहली बार इंसुलिन दी गई। तिहाड़ प्रशासन बोला शुगर लेवल दो सौ सत्रह था इसलिए कम खुराक दी गई।
जी हाँ दोस्तों, दिल्ली के राउज एवेन्यू कोर्ट ने मंगलवार 23 अप्रैल को अरविंद केजरीवाल की न्यायिक हिरासत 7 मई तक के लिए बढ़ा दी है। इसके पहले केजरीवाल की कस्टडी 1 अप्रैल से 15 अप्रैल, फिर उसके बाद 23 अप्रैल तक बढ़ाई गई थी। कोर्ट के इस आदेश के बाद केजरीवाल अब लोकसभा चुनाव के दूसरे चरण यानी कि 26 अप्रैल और तीसरे चरण 7 मई की वोटिंग के दौरान भी जेल में ही रहेंगे। केजरीवाल के अलावा बीआरएस नेता के कविता और एक अन्य आरोपी चरणप्रीत की कस्टडी भी सात मई तक बढ़ा दी गई है। साथ ही दोस्तों, परिवर्तन निदेशालय ने सुनवाई के दौरान कहा कि, कि कविता के केस में एजेंसी 60 दिन में चार्जशीट फाइल करेगी। ईडी ने शराब नीति केस में केजरीवाल को 21 मार्च को अरेस्ट किया था। 22 मार्च को राउज एवेन्यू कोर्ट में पेशी हुई, जहां से उन्हें 28 मार्च तक ईडी की रिमांड पर भेज दिया गया। एक अप्रैल से वे तिहाड़ जेल में बंद है। इसी बीच तिहाड़ प्रशासन ने बताया कि केजरीवाल को सोमवार शाम इंसुलिन दी गई। अधिकारियों ने कहा कि कम खुराक वाली इंसुलिन की दो यूनिट दी गई है। चलिए दोस्तों, जान लेते हैं इसके बाद अगली बड़ी खबर। तेलंगाना में आठ साल से बन रहा ब्रिज ढहा, तेज हवा से कंक्रीट के दो गार्डर गिरे। एक मिनट पहले पैंसठ लोगों को लेकर निकली थी बस। जी हाँ दोस्तों, तेलंगाना के पेद्दापल्ली जिले में आठ साल से बन रहा ब्रिज का एक हिस्सा सोमवार रात ढह गया। इससे बड़ा हादसा होने से टल गया। दरअसल दोस्तों, इलाके में तेज हवा चलने से करीब 100 फीट की दूरी पर स्थित दो खंभों के बीच के पांच में से दो कंक्रीट गार्डर करीब रात साढ़े नौ बजे ढह गए। स्थानीय लोगों ने बताया कि बचे हुए तीन गार्डर की जो स्थिति है उसे देखकर लगता है कि वो भी बहुत ज्यादा दिन नहीं टिकेंगे। स्थानीय लोगों के मुताबिक घटना से एक मिनट पहले बारात को ले जा रही एक बस यहां से गुजरी थी। इसमें पैंसठ लोग सवार थे। सभी लोगों की किस्मत अच्छी थी, इस वजह से बड़ी दुर्घटना होने से बच गई। वैसे दोस्तों, इस तरह की घटनाओं के लिए आप किसको जिम्मेदार मानते हैं, राजनीतिक पार्टियों को, सरकार को, या फिर इस तरह के घटिया ब्रिज बनाने वाली कंपनियों को? कमेंट बॉक्स में अपनी राय जरूर दें। चलिए दोस्तों, जान लेते हैं इसके बाद अगली बड़ी खबर। प्रधानमंत्री modi बोले, कांग्रेस राज में हनुमान चालीसा सुनना भी गुनाह था। ये केवल मुसलमानों को आरक्षण देना चाहते हैं। मेरी गारंटी है रिजर्वेशन कभी खत्म नहीं होगा। जी हाँ दोस्तों, प्रधानमंत्री modi ने एक बार फिर कहा कि देश में आरक्षण कभी खत्म नहीं होगा। उन्होंने राजस्थान के उनियारा टोंक सवाई माधोपुर लोकसभा क्षेत्र में कहा कि कांग्रेस पार्टी की सोच हमेशा से तुष्टिकरण की राजनीति की रही है। वो दलित आदिवासियों को मिले आरक्षण को कम करके मुसलमानों को देना चाहती है। साल 2004 में कांग्रेस ने सबसे पहले आंध्र प्रदेश में एस सी के आरक्षण में कमी करके मुसलमानों को रिजर्वेशन देने की कोशिश की थी। ये एक पायलट प्रोजेक्ट था जिसे बाद में पूरे देश में लागू करने की प्लानिंग थी, लेकिन मंसूबे कामयाब नहीं हो सके। इसके बाद 2011 में फिर से देश में इसे लागू करने की कोशिश हुई। कांग्रेस ने संविधान की परवाह नहीं की, लेकिन हमने ऐसा नहीं होने दिया। क्या कांग्रेस अब देश की जनता से वादा करेगी कि वो उस आरक्षण को मुसलमानों में नहीं बांटेगी? चलिए दोस्तों, जान लेते हैं इसके बाद अगली बड़ी खबर। मसाला बैन पर भारत ने सिंगापुर, हांगकांग से डिटेल्स मांगी। दोनों देशों ने एवरेस्ट और एमडीएच के चार मसालों पर बैन लगाया था। इनसे कैंसर का है खतरा। जी हाँ दोस्तों, एमडीएच और एवरेस्ट मसालों के बैन के मामले में भारत ने सिंगापुर और हांगकांग के फ़ूड रेगुलेटर्स यानी कि खाद्य नियामक से डिटेल्स मांगी है। कॉमर्स मिनिस्ट्री ने सिंगापुर और हांगकांग दोनों में भारतीय दूतावासों को इस मामले पर एक डिटेल्ड रिपोर्ट भेजने का भी निर्देश दिया है। मिनिस्ट्री ने एमडीएच और एवरेस्ट से भी डिटेल्स मांगी है। वहीं दोस्तों, कॉमर्स मिनिस्ट्री के ऑफिशियल ने कहा कि दोनों कंपनियों के प्रोडक्ट्स के रिजेक्शन के कारणों का पता लगाया जाएगा और इनसे जुड़े एक्सपर्ट्स की चिंताओं के साथ साथ इन्हें ठीक करने के लिए क्या करना चाहिए, इस पर भी विचार किया जाएगा। वैसे दोस्तों, इनको ठीक करने पर विचार करने का काम कंपनी का है या फिर सरकार का, कमेंट बॉक्स में आप ज़रूर दीजिए। चलिए दोस्तों, जान लेते हैं इसके बाद अगली बड़ी खबर। जयराम रमेश बोले, प्रधानमंत्री modi विश्व गुरु नहीं, विश्व गुरु हैं। उदयपुर में कहा, हम राम के पुजारी व्यापारी नहीं, केंद्र ने जनगणना तक नहीं होने दी। जी हाँ दोस्तों, अखिल भारतीय कांग्रेस कमेटी के महासचिव एवं राज्यसभा सांसद जयराम रमेश ने कहा कि पहले चरण के चुनाव के बाद देश के प्रधानमंत्री परेशानी में है। अब उन्होंने ध्रुवीकरण का रास्ता अपना लिया है। अपने आप को विश्व गुरु मानते हैं, लेकिन पिछले कुछ दिनों से जिस भाषा का उन्होंने प्रयोग किया है वो विश्व गुरु नहीं, विश्व गुरु है। राज्यसभा सांसद आज उदयपुर में प्रेस कॉन्फ्रेंस को संबोधित कर रहे थे। उन्होंने कहा कि कांग्रेस के न्याय पत्र में आर्थिक विषमताओं को लेकर चर्चा है, इसलिए प्रधानमंत्री modi नई भाषा में बोल रहे हैं। उन्होंने कहा कि modi सरकार की नीतियों के कारण आर्थिक विकास का लाभ सभी को न मिलकर सिर्फ़ कुछ उद्योगपति मित्रों को ही मिल रहा है। चलिए दोस्तों, जान लेते हैं इसके बाद अगली बड़ी खबर। ब्रिटेन की संसद ने पास किया रवांडा बिल, अवैध शरणार्थियों को वापस भेजा जाएगा अफ्रीका। मानव अधिकार संगठन बोले, ये गरीबों के साथ भेदभाव है। जी हाँ दोस्तों, ब्रिटेन की संसद ने मंगलवार को विवादित रवांडा डिपोर्टेशन बिल को पास कर दिया। इस बिल का मकसद ब्रिटेन से अफ्रीका के शरणार्थियों को वापस उनके देश भेजना है। इसके पास होने के बाद सरकार ब्रिटेन में रह रहे अवैध शरणार्थियों को रवांडा भेजना शुरू कर देगी। रवांडा मध्य पूर्व अफ्रीका का एक देश है। बीबीसी में के मुताबिक इस बिल को 2022 में तत्कालीन प्रधानमंत्री बोरिस जॉनसन रवांडा के साथ हुए एक समझौते के बाद लेकर आए थे। इस समझौते के मुताबिक ब्रिटेन की सरकार रवांडा को अवैध शरणार्थियों के लिए तीन हज़ार करोड़ रुपए देगी। इस रुपए से रवांडा शरणार्थियों के लिए घर और रोज़गार की व्यवस्था करेगा। चलिए दोस्तों, जान लेते हैं इसके बाद अगली बड़ी खबर। ईरान ने कश्मीर पर नहीं दिया पाकिस्तान का साथ। प्रधानमंत्री शहबाज ने गाजा से की कश्मीर की तुलना ईरानी राष्ट्रपति ने नजरअंदाज किया। जी हाँ दोस्तों, ईरान के राष्ट्रपति इब्राहिम रईसी ने पाकिस्तान का कश्मीर मुद्दे पर साथ नहीं दिया। दरअसल दोस्तों, रईसी तीन दिन के दौरे पर पाकिस्तान में है। सोमवार को पाकिस्तान के प्रधानमंत्री शहबाज शरीफ ने बैठक के दौरान रईसी के सामने कश्मीर का मुद्दा उठाया। गाजा में मौजूदा हालातों की तुलना कश्मीर से करते हुए शरीफ ने कहा कि कश्मीर के हित में आवाज उठाने के लिए मैं आपका और ईरान के लोगों का शुक्रिया अदा करता हूं। हालाँकि शहबाज के बयान का ईरान के राष्ट्रपति ने कोई जवाब नहीं दिया। अपने संबोधन के दौरान रईसी ने सिर्फ फिलिस्तीन का मुद्दा उठाया। उन्होंने कहा कि ईरान फिलिस्तीनियों के हित के लिए लड़ता रहेगा। रईसी ने कश्मीर का कोई जिक्र नहीं किया। कश्मीर पर ईरानी राष्ट्रपति की चुप्पी को पाकिस्तान में शहबाज के लिए अपमानजनक बताया जा रहा है। चलिए दोस्तों, जान लेते हैं इसके बाद अगली बड़ी खबर। संजय सिंह बोले, केजरीवाल पर नजर रख रहा है पीएमओ। दिल्ली एलजी नियम तोड़कर सीसीटीवी लिंक से देख रहे हैं, कभी भी दुर्घटना हो सकती है। जी हां दोस्तों, आम आदमी पार्टी से राज्यसभा सांसद संजय सिंह ने आरोप लगाया है कि पीएमओ और दिल्ली एलजी सीसीटीवी लिंक के जरिए जेल में केजरीवाल पर नजर रख रहे हैं। संजय ने यह भी कहा कि केजरीवाल के खिलाफ षड्यंत्र हो रहा है, जिसमें सीधे तौर पर देश के प्रधानमंत्री शामिल है।
इसके पहले तिहाड़ जेल के डीजी ने आम आदमी पार्टी के उन आरोपों को खारिज कर दिया जिनमें यह कहा गया था कि जेल में कैदियों से खराब व्यवहार हो रहा है। उन्होंने कहा कि अगर लोग इसका राजनीतिक मुद्दा बना रहे हैं तो मैं इन सब में नहीं पड़ता। वहीं दोस्तों, संजय सिंह ने कहा कि उन पर 24 घंटे निगरानी की जा रही है। इतनी निगरानी क्यों? क्या देखना चाह रहे हैं modi जी? ये देखना चाहते हैं कि केजरीवाल को दवाखाना मिला या नहीं, वे क्या पढ़ रहे हैं, कितना सो रहे हैं। modi जी ने इस काम में दिल्ली एलजी को भी लगा दिया है। आखिर वे क्या जानना चाहते हैं?